तो हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं tvs sport bs6 bike की। इस बाइक के अंदर आपको क्या कुछ मिल जाता है। तो सबसे पहले अगर हम इसके टायर्स की बात करें तो इसके टायर पर आपको टायर लाइनिंग्स मिल जाती है। फ्रंट में आपको दो टेलीस्कोपिक सस्पेंसर मिल जाते हैं। TVS company का इसमें लोगो मिल जाता है। फ्रंट ब्रेक में आपको ड्रम ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है। एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं, ट्यूबलेस टायर्स मिल जाता है। मरगार्ड कुछ इस तरीके से मिल जाता है। इसके मरगार्ड पर आपको रिफ्लेक्टर मिल जाता है। फ्रंट में आपको दो टेलीस्कोपिक सस्पेंसर मिल जाते हैं। फ्लेक्सिबल इंडिकेटर मिल जाते हैं। इसके इंडिकेटर में आपको हेलोजन बल्ब्स मिल जाते हैं। इसकी हेडलाइट में आपको हेलोजन बल्ब्स मिल जाते हैं। कुछ इस तरीके से TVS company का लोगो मिल जाता है। कुछ इस तरीके से इसके फ्रंट लुक को बनाया जाता है जिससे जो कस्टमर है वो इसकी तरफ अट्रैक्टिव हो जाए। और अगर हम इसके फ्रंट ब्रेक डायमीटर की बात करें 130 मिलीमीटर मिल जाता है। कुछ इस तरीके से इसमें आपको एनालॉग मीटर मिल जाता है। मीटर की बात करें तो एनालॉग मीटर मिल जाता है। इसके मीटर में आपको neutral light, check engine light, indicator signals, ये सभी चीज़ें शो की जाती हैं। कुछ इस तरीके से इसमें हाई बीम लो बीम का स्विच मिल जाता है, इंडिकेटर स्विच मिल जाता है, हॉर्न का स्विच मिल जाता है। कुछ इस तरीके से ये कुछ इस तरीके से इसमें आपको बटन्स मिल जाते हैं। पासिंग लाइट का कुछ इस तरीके से बटन मिल जाता है इसमें आपको। और कुछ इस तरीके से सेल्फ का बटन मिल जाता है इसमें आपको इस बाइक को स्टार्ट करने के लिए। इस तरीके से फ्लेक्सिबल लीवर मिल जाता है। TVS company की ब्रांडिंग मिल जाती है। इसकी फ्यूल टैंक पर आपको E20 का सिंबल मिल जाता है। 80% पेट्रोल 20% एथेनॉल के साथ ये जो बाइक है वो चलती है। मल्टीपल कलर्स में आपको ये बाइक मिल जाती है। TVS company का लोगो मिल जाता है कुछ इस तरीके से। और अगर हम इसके ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें 175 मिलीमीटर इसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। स्पोर्ट मिल जाता है इसके पैनल्स पर आपको लिखा हुआ कुछ इस तरीके से। लंबाई की बात करें तो 1950 मिलीमीटर इसमें आपको लंबाई मिल जाती है। एक साइड स्टैंड मिल जाता है, एक डबल स्टैंड मिल जाता है। इसके साइड स्टैंड में आपको साइड स्टैंड सेंसर मिल जाता है कुछ इस तरीके से देख सकते हैं आप। बात करें अगर हम इसके व्हील बेस की तो 1236 मिलीमीटर इसमें आपको व्हील बेस मिल जाता है। इंजन ऑयल की बात करें तो 1 लीटर इसमें आपको इंजन ऑयल मिल जाता है, यानी आपको डलवाना पड़ता है। ये हेड आर्म स्टैंड मिल जाता है। ये बैक लाइट में आपको हेलोजन बल्ब्स मिल जाते हैं इसमें। इसके बैक इंडिकेटर में आपको हेलोजन बल्ब्स मिल जाते हैं। फ्लेक्सिबल इंडिकेटर मिल जाते हैं कुछ इस तरीके से। ट्यूबलेस टायर्स मिल जाता है इसमें आपको। और ड्राइव टाइप की बात करें तो ये चैन ड्राइव बाइक है। व्हील टाइप की बात करें एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं इसमें आपको। और अगर हम इसके हाइट की बात करें तो 1080 मिलीमीटर इसमें आपको हाइट मिल जाती है। चौड़ाई की बात करें 705 मिलीमीटर इसमें आपको चौड़ाई मिल जाती है। E20 का सिंबल मिल जाता है इसकी फ्यूल टैंक के ढक्कन के ऊपर। मीटर की बात करें एनालॉग मीटर मिल जाता है, यानी सुई वाला मीटर मिल जाता है कुछ इस तरीके से।
कुछ इस तरीके से इसमें आपको लीवर मिल जाता है। फ्रंट में आपको ड्रम ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है, रियर में आपको ड्रम ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है, टायर लाइनिंग्स मिल जाती है कुछ इस तरीके से, ट्यूबलेस टायर्स मिल जाता है। व्हील टाइप की बात करें एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं कुछ इस तरीके से। ट्रांसमिशन सिस्टम की बात करें तो मैनुअल है, not flexible indicator, यानी कि इंडिकेटर आपको फ्लेक्सिबल मिल जाते हैं। और अगर हम इसके इंजन टॉर्क की बात करें तो 8.7 Nm से 4500 RPM तक जो इस बाइक का इंजन है वो पर टॉर्क प्राप्त करता है। स्ट्रोक की बात करें 48.8 मिलीमीटर इसमें आपको स्ट्रोक मिल जाता है। इंजन पावर की बात करें तो 8.29 PS से 7350 RPM तक जो इस बाइक का इंजन है वो पावर जनरेट करता है। फ्रंट ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है। इसके फ्रंट में आपको दो टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाते हैं, 4 स्ट्रोक इंजन मिल जाता है। और अगर हम इसके स्टार्टिंग टाइप की बात करें तो किक और सेल्फ दोनों से आप इस बाइक को स्टार्ट कर सकते हैं। वाल पर सिलेंडर की बात करें तो वो 2 है। 4 गियर्स में आपको ये बाइक मिल जाती है। फ्यूल सप्लाई की बात करें फ्यूल इंजेक्शन लगाया गया है। बोर की बात करें 53.5 मिलीमीटर इसमें आपको बोर मिल जाता है। और रियर सस्पेंशन की बात करें तो हाइड्रोलिक टाइप सस्पेंशन मिल जाते हैं। फ्रंट में आपको 2 टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाते हैं। बॉडी टाइप की बात करें तो ये कम्यूटर बाइक्स है। इंजन की बात करें तो 109.7 सीसी का इसमें आपको इंजन मिल जाता है। ड्राइव टाइप की बात करें तो ये चैन ड्राइव है। कुछ इस तरीके से इसमें आपको TVS company का लोगो मिल जाता है इसके फ्यूल टैंक के ऊपर आपको। कूलिंग सिस्टम की बात करें तो ये एयर कूल्ड है। और अगर हम इसके क्लच की बात करें तो वेट मल्टी प्लेट क्लच मिल जाता है इसमें आपको। वाल पर सिलेंडर की बात करें तो वो 2 है। मल्टीपल कलर्स में आपको ये बाइक मिल जाती है। New new colours new new features के साथ आपको ये बाइक मिल जाती है। कुछ इस तरीके से हाइड्रोलिक्स टाइप सस्पेंशन मिल जाते हैं आपको। इसके बैक में लंबी सीट मिल जाती है, हैंड आर्म स्टैंड मिल जाता है कुछ इस तरीके से। इसकी बैक लाइट में आपको हेलोजन बल्ब्स मिल जाते हैं। आप मॉडिफिकेशन के तौर पर इसकी हेडलाइट और बैक लाइट दोनों में आप हाई क्वालिटीज़ वाले LED bulbs लगवा सकते हैं। कुछ इस तरीके से इसमें आपको ट्यूबलेस टायर्स मिल जाता है। व्हील टाइप की बात करें अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं इसमें आपको। और अगर हम इसके बॉडी टाइप की बात करें तो ये कम्यूटर बाइक है। फ्यूल सप्लाई की बात करें तो फ्यूल इंजेक्शन लगाया गया है। New new colours new new features के साथ आपको ये TVS company की स्पोर्ट BS7 bike मिल जाती है। इसके फ्यूल टैंक पर आपको E20 का सिंबल मिल जाता है। 80% पेट्रोल 20% एथेनॉल के साथ ये जो बाइक है वो चलती है। New new colours new new features के साथ आपको ये बाइक मिल जाती है, जो कि आपके लिए बहुत ही बेस्ट है। कुछ इस तरीके से इसमें आपको सस्पेंशन मिल जाते हैं इसके फ्रंट में आपको, और टायर।